हिंदु धर्म में तुलसी को एक बेहधी पवित्र पौधा माना जाता है, इसकी सुबा शाम कूजा की जाती है। ऐसे में आप अमावस्या तिथी पर तुलसी से जुड़े कुछ खास उपायो द्वारा लक्ष्मी जी की कृपा प्राप्त कर सकते हैं। आए जानते हैं कि अमावस्या के दिन तुलसी पर क्या चीज़े अर्पित करनी चाहिए। सनातन धर्म में अमावस्या की तिथी को बहुत ही महत्वपूर्ण माना गया है। प्रतेक माह के कृष्ण पक्ष की पंद्रवी तिथी अमावस्या तिथी कहलाती है। पॉश माह में पढ़ने वाली अमावस्या साल 2024 की पहली अमावस्या होगी। आए इस वीडियो जानते हैं कि पॉश अमावस्या के दिन तुलसी में क्या अर्पित करने से व्यक्ति को लाब मिल सकता है। पॉश अमावस्या शुब मुहूर्थ पॉश माह की अमावस्या तिथी 10 जनवरी 2024 को रात शुब ने 8 बचकर 10 मिनट पर प्रारम हो रही है। साथ ही इस तिथी का समापन 11 जनवरी के दिन शाम शुब ने 5 बचकर 26 मिनट पर होगा। ऐसे में साल 2024 की पॉश अमावस्या 11 जनवरी गुरुवार के दिन मनाई जाएगी। अमावस्या का महत्व हिंदु धर्म में अमावस्या तिथी का विशेश महत्व है। इस तिथी पर भगवान विश्णू, महादेव और सूर्य की उपासना की जाती है। साथ ही अमावस्या तिथी पित्रों का तरपन आदी करने के लिए भी महत्वपून मानी जाती है। ऐसे में साधक इस तिथी पर दानपुन्य आदी करके शुप फलक्राप्ट कर सकता है। जरूर अर्पित करें ये चीज़। अमावस्या तिथी पर तुलसी माता को लाल रंग की चुन्री अर्पित करें। ऐसा करने से साधक की जीवन में सुख समृद्धी का वास बना रहता है। इसके साथ ही अमावस्या पर तुलसी में कच्चा दूर धर्पित करें और तुलसी जी के समक्ष एक दीपक जरूर जलाएं। इसके बाद जीवन की सुख समृद्धी के लिए काम ना करें। मिलेंगे कई लाग, अमावस्या के दिन एक पीले रंग का धागा लेकर उसमें एक सो आठ गांत लगाएं। इसके बाद इस धागे को तुलसी के पौधे में बांध दे और तुलसी जी की पूजा करें। ऐसा करने से व्यक्ति पर्मा लक्ष्मी की कृपा बनी रहती है। इसके साथ ही आप इस दिन तुलसी पर लाल कलावा भी बांध सकते हैं। इससे भी व्यक्ति को कई तरह किलाब प्राप्त हो सकते हैं।